महात्मा गांधी अक्सर कहा करते थे कि असली भारत तो उसके गांवों में बसता है। उनका मानना था कि यदि भारत को सही ढंग से समझना है ना तो गांव की यात्रा करनी चाहिए। गांव के प्रति उनके ये विचार यूं ही नहीं बने थे, क्योंकि वो जानते थे कि भारत की उन्नति तभी हो सकती है जब गांव के लोग आगे आकर इसमें अपनी अहम भूमिका निभाएं। अब बाकियों का को तो पता नहीं, लेकिन UPSC में जरूर गांधी जी के ये विचार दिखाई देते हैं। तभी तो हर साल सफल होने वाले अधिकांश लोग ग्रामीण परिदृश्य से आते हैं। लेकिन एक चौंकाने वाली बात यह भी है कि भारत में कुछ गांव ऐसे भी हैं जहां की अधिकांश आबादी IAS या IPS है। तो आज के वीडियो में आपको कुछ ऐसे ही गांव के बारे में बताऊंगी, तो आइए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एक उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले के एक छोटे से गांव के बारे में, और ये गांव का नाम है माधोपट्टी। अब इस गांव को IAS का गांव भी कहा जा सकता है, क्योंकि इस गांव में कुल 75 परिवार ही रहते हैं और उनमें से 37 परिवार ऐसे हैं जिनमें से कोई ना कोई IAS या IPS जरूर है। तो और तो और इस गांव में एक परिवार ऐसा भी है जहां से 5 लोग IAS या IPS बने हैं। इस परिवार से साल 1964 में 2 लोगों ने UPSC क्रैक किया था और उसके बाद 1968 और 1995 में और अभी हाल ही में 2022 में भी इस परिवार का एक सदस्य IAS बना है। अब उत्तर प्रदेश से निकलकर आइए चलते हैं बिहार। अब बिहार में एक ऐसा जिला है जिसका नाम है सहरसा, जिसमें बसा एक छोटा सा गांव जिसका नाम है बनगांव। अब वैसे तो ये गांव भारत के नक्शे पर आपको बहुत ढूंढने पर मिल जाएगा, लेकिन ये बड़े-बड़े अफसर, इंजीनियर्स के साथ-साथ पुलिस के बड़े-बड़े अधिकारियों का गांव है। और जब भी UPSC का रिजल्ट आता है तो लोग पूछते हैं कि इस बार बनगांव से कितने लोग हैं जिन्होंने पास किया है, क्योंकि गांव वालों का मानना है कि इस गांव पर मां सरस्वती की असीम कृपा है, तभी तो यहाँ से आजादी से पहले से सिविल सेवक नियुक्त किए जा रहे हैं। और इस गांव में कई परिवार ऐसे भी हैं जहां आजादी के बाद से एक दो नहीं बल्कि 3-4 लोग प्रशासनिक सेवा में बहाल हुए हैं। और यही वजह है कि सहरसा ही नहीं बल्कि पूरे कोसी क्षेत्र में इस गांव की चर्चा होती है। विश्व बैंक के वाटर ग्लोबल प्रैक्टिस के डायरेक्टर सरोज कुमार भी बनगांव के ही हैं। और इस लिस्ट में अगला गांव भी बिहार से ही है। बिहार के शिवहर जिले के कमरौली गांव की खास पहचान है। 90% साक्षरता दर के साथ ही गांव से कई IAS अधिकारी निकले हैं। जिला मुख्यालय से महज 4 किलोमीटर पूरब स्थित कमरौली पर विद्या की देवी सरस्वती की विशेष कृपा है। यहाँ के सियाराम प्रसाद सिन्हा उर्फ सीताराम प्रसाद को प्रथम IAS अधिकारी बनने का सौभाग्य मिला और इसके बाद किसान के पुत्र लक्ष्मेश्वर प्रसाद को सफलता मिली। वो भारत सरकार के मानव संसाधन विभाग में निदेशक के पद से सेवानिवृत्त हुए हैं। और इसके अलावा कई लोग वैज्ञानिक और डॉक्टर और बैंक में अधिकारी बनकर भी इस गांव का नाम रोशन कर रहे हैं और इसके चलते इस गांव का नाम कलेक्टरों का गांव नाम पड़ गया और इससे प्रेरणा लेकर भावी पीढ़ी भी अब आगे बढ़ रही है। अब पूर्वी भारत से चलकर आते हैं भारत के पश्चिमी इलाके में। पूर्वी राजस्थान के सवाई माधोपुर जिले के गांव बामनवास को IAS IPS अधिकारियों का गांव कहा जाता है। यहाँ से अब तक 150 से भी अधिक प्रशासनिक अधिकारी बने हैं। इनमें से एक परिवार तो ऐसा है जिनमें दो भाई पुलिस महानिदेशक बने, एक भाई राज्य का मुख्य सचिव भी बना। अब इसी परिवार का एक भाई कस्टम अधिकारी के रूप में मुंबई में फिलहाल तैनात है। इस गांव के लोग जो हैं बड़े ही गर्व से कहते हैं कि हमारा गांव देश में सबसे अधिक प्रशासनिक अधिकारी देने वाला गांव है। और अब बात करते हैं चित्रकूट के रैपुरा गांव की। अब इसकी कहानी भी बहुत इंटरेस्टिंग है। ये गांव जो है वो कभी डकैतों के लिए मशहूर था, लेकिन अब इस गांव की पहचान IAS अधिकारी और IPS अधिकारी हैं। दरअसल गांव के लगभग 1.5 दर्जन से अधिक लोग इस समय IAS, IPS जैसी जो विभिन्न सेवाओं में वो उच्च अधिकारी के पदों पर कार्यरत हैं। और खास बात यह है कि रैपुरा गांव में हर घर में कोई ना कोई सरकारी कर्मचारी अधिकारी है। तो अंत में यही कहना है मुझे कि UPSC की तैयारी में गांव शहर से वैसे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो चीज़ एक्चुअली में मायने रखती है वो मायने रखती है, वो है समर्पण, आपकी मेहनत। तो आज से आप भी अपने मन में ठान लीजिए कि आपको UPSC क्वालिफाई करना ही है, ताकि आप भी अपने गांव का नाम रोशन करें। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे ज़रूर शेयर कर लें, और अगर आपके पास हमारे लिए कोई सवाल या सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बता दें। और आपको हमारे वीडियोस पसंद तो आते ही हैं तो सब्सक्राइब बटन भी ज़रूर दबा दीजिए। We'll be very happy. और इस तरह के और वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। देखते रहिए Prabhat Exam. नमस्कार।